से पहला कुआं है जिन्हें हम इस वीडियो में बनाने वाले हैं।
ओह, पानी पानी पानी!
पानी, देखते हैं पानी मिलता है या नहीं। ओ,
बारिश हो रही है, क्या नजारा है।
पानी जमीन से बाहर आने के बाद उसे ऐसे बैरल्स में इकट्ठा किया गया और बैरल्स को वाटर टावर्स पर आसपास के गांव के लोगों के पास सिर्फ पीने के लिए साफ पानी ही नहीं था, पर एक प्रेशराइज्ड वाटर सोर्स भी था, जिसका मतलब है कि लॉन्ड्री के लिए सुरक्षित पानी भी मिलेगा।
और खींचो।
मुझे बताओ ये नोलन की मॉम से कितना हैवी है?
नोलन की मॉम से दुगना।
मैं तुम्हें यहां से धकेल दूंगा।
ओह गॉड।
ठीक है, इसे अब यहाँ दो।
हमने केनिया में और 20 कुएं बनाए और उसके बाद
इसके जूते में भी कुआं है।
Don't worry, मेरे दूसरे जूते में भी पानी है। मैं बताता हूं कि हमने ये 29 कुएं कैसे बनाए। इस विशाल सी ड्रिल से जमीन में सैकड़ों फीट गहरा गड्ढा किया, वो भी पॉल्यूटेड सोर्सेस से होकर सीधे विशाल से पीने लायक पानी तक। उसके बाद हमने पाइप्स इंस्टॉल किए ताकि लोग पूरे अफ्रीका में इन हैंड पंप से पानी ले सके। और इसे टेस्ट करके देखते हैं, पानी जैसा है। मुझे इस 5 गैलन ड्रम को भरने के लिए 5 मिनट लगे। इससे एक दिन में कितना पानी मिल सकता है?
3600 गैलन्स एक दिन में।
ये ना केवल इस स्कूल के 400 बच्चों को कवर करेगा, बल्कि स्कूल के आसपास के गांव वाले भी इसका अच्छे से इस्तेमाल कर सकते हैं।
पानी के लिए शुक्रिया आपका।
<laughs> कोई बात नहीं, ये पंप नॉन स्टॉप 30 सालों तक चल सकता है। इस तरह का बड़ा काम करने के लिए एक बड़े गवर्नमेंट की जरूरत पड़ेगी, पर यह सच नहीं है। ये प्रॉब्लम सुलझाना बिल्कुल मुमकिन है और ऐसी चीजें करने के लिए इंसानियत को आगे आना ही चाहिए।
आपके कामयाबी का राज क्या है?
सच कहूं तो ऐसा कुछ खोजो जो तुम्हें करना पसंद है, उसे लंबे समय तक करो और तुम्हें कामयाबी जरूर मिलेगी। मैं इसे बहुत करीब लाने वाला हूं, देख रहे हो?
हाँ।
मजेदार है ना? जरा ऊपर देखो, वो रिकॉर्ड कर रहा है।
अरे वाह,
ठीक है, मैं इसे करीब लाने वाला हूं।
ये कैसे करते हैं?
ठीक है। <laughs> हाँ, तुम खुद को देख सकते हो। हम इस गांव के लिए भी कुआं बना पाए, इस गांव के लिए भी और इन दूसरे 12 गांवों के लिए भी। और जब हम ये पंप्स लगा रहे थे तब हमने यहाँ के एक स्कूल को